नमस्कार, मैंने आप सब से काफी बार बोला है कि हिंदुस्तान में लोक तंत्र पर आक्रमन हो रहा है और इसका हम को हर रोज नए नए उधारन मिल रहे हैं सवाल मैंने एक ही पूछा था फाउंडेशन पर जाता हूँ अदानी जी की शेल कमपनीज हैं अदानी जी की शेल कमपनीज हैं उसमें 20 हजार करोड रुपिया किसी ने इन्वेस्ट किया अदानी जी कप ऐसा नहीं है का पैसा नहीं है अदानी जी का इन्फरस्ट्रक्चर बिजनिस है पैसा किसी और का है सवाल ये है ये जो 20 हजार करोड रुपिय हैं ये किस के हैं ये सवाल मैंने पूछा मैंने पार्लिमंट हाउस में प्रूफ देखे जो मीडिया रिपॉर्ट से मैंने निकाला अदानी जी और नरेंदर मोदी जी के रिष्टे के बाने में डीटेल में बोला रिष्टा नया नहीं है रिष्टा पुराना है जब नरेंदर मोदी जी गुजरात के सीम बने थे तब से रिष्टा है और उसके बहुत सारे पबलिक प्रूफ हैं हवाई जहाज में मैंने फोटो दिखाई नरेंदर मोदी जी बड़े कमफर्ट में बैठे हुए थे अपने दोस्त अपने मित्र के साथ पार्लिमंट में मैंने दिखाई ये सवाल मैंने पूछा फिर मेरी स्पीच को एक्सपंज किया गया मैंने स्पीकर को डीटेल चिट्थी लिखी पॉइंट बाइ पॉइंट कि मैंने कहा कि एरपोर्ट अदानी जी को रूल बदल के दिये गए है ये लीजिए रूल की कॉपी उसको बदला गया है चिट्थी लिखी कोई फरक नहीं पड़ा फिर मेरे बारे में मंत्रियों ने पार्लिमंट में जूट बोला बोला कि मैंने विदेशी ताकपों से मदद मांगी मैंने एसी कोई बात नहीं किये मैंने कहा स्पिकर से मैंने जाके कहा स्पिकर सर पार्लिमंट का नियाम है कि अगर किसी मेंबर पर कोई अरुम एक्विदेशन लगाता है तो उस मेंबर को जवाब देने का हक होता है मैंने एक चिप्थी लिखी उस चिप्थी का जवाब नहीं आया दूसरी चिप्थी लिखी उस चिप्थी का जवाब नहीं आया फिर मैं स्पीकर के चेंबर में गया मैंने स्पीकर सर से कहा Speaker Sir ये कानून है ये rule है इन्होंने जूटा अरोप लगाया है मुझे आप बोलने क्यों नहीं दे रहे हैं Speaker Sir मुश्कुराते हैं कहते हैं मैं नहीं कर सकता और फिर उसके बाद आपने सब ने देखा क्या हुआ सवाल पूछना मैं बंद नी करूंगा नरेंदर मोदी जी का अधानी के साथ क्या रिष्टा है और बीस हजार करोड रुपे किस के हैं मैं पूछता जाओंगा मुझे कोई डर नहीं लगता इन लोगों से और अगर ये सोचें कि मुझे डिस्क्वालिफाई करके धमका के जेल में डालके मुझे बंद कर सकते नहीं मेरी वो हिस्ट्री नहीं है मैं हिंदुस्तान के लोक तंत्र के लिए लड़ रहा हूँ और मैं हिंदुस्तान के लोक तंत्र के लिए लड़ता रहूंगा किसी चीज से नहीं ड़ता हूँ यह सच चाहिए अब आप सवाल पूछिए एक एक करके एक एक करके I'll say it in English also I'll say it in English also the question begins few weeks back in parliament where I asked the Prime Minister a very specific set of questions question number one 20,000 crore rupees or 3 billion dollars are in shell companies owned by Mr. Adani Mr. Adani could not have generated this money he's an infrastructure business where did this money come from whose money is it that was the first question whose shell companies are there these companies are working in the defense field why does nobody know whose money this is there is a Chinese national involved in this why is nobody asking the question who is this Chinese national that was the first question second question was set of questions with proof were what is the Prime Minister's relationship with Mr. Adani I showed the picture of Mr. of the Prime Minister and Mr. Adani's plane relaxing I gave documentation about the defense industry about the airports about statements made in Sri Lanka about statements made in Bangladesh pictures of Mr. Narendra Modi sitting with the State Bank Chairman in Australia and I put this proof on the table immediately after that the BJP started its work my speech was expunged I wrote a letter to the speaker with a detailed explanation on the defense industry on the airports with press clippings supporting documents legal documents and said this is the supporting foundation of my speech I have not made this speech I have not invented this this is detailed research here it is nothing happened nothing was revoked my speech today is not part of the record of parliament the same by the way was done with Mr. Karge after that BJP ministers lied about me in parliament they made the statement to distract from the Adani issue the whole game disqualification and all these statements are to distract from the central question whose money is it 20,000 crores whose is it kiska hai yeh that's the main question the whole thing is to distract so they said that I have asked foreign forces to help India most ridiculous statement I have never made such a statement you can look at all the conversations I had in the United Kingdom not one such statement was made in fact I said this is India's problem India has to resolve this problem right a minister lies on the floor of the house I wrote to the speaker and I said speaker sir it is my right as a member of parliament when somebody makes an accusation to state my position please let me state my position the first letter is not answered I then write a second letter with more details saying the names and what was said still no answer I then go to the speaker's chamber and I say speaker sir what is going on we live in a democracy you are the defender of that democracy why are you not letting me make my statement the speaker smiles and says I cannot do that come and have a cup of tea with me right so this is the whole drama that is being orchestrated to defend the prime minister from the simple question whose 20,000 crore rupees whose 3 billion dollars went to Mr. Adani's shell companies by the way sorry I just need to finish that I left out a part look I am here defending the democratic voice of the Indian people I will continue to do that I am not scared of these threats of these disqualifications of these allegations of these prison sentences I don't care I am not scared of them okay these people don't understand me yet I am not scared of them they are used to everybody being scared of them I am not scared of them right and I will continue to ask the question what is the prime minister's relationship with Mr. Adani it is an old relationship it is a relationship that began when he was chief minister of Gujarat Mr. Adani constructed the idea of resurgent Gujarat organized all that this is a partnership it is a close partnership I am going to keep asking that question Rahul Ji on the other side of the administration तो आपोजिशन की पार्टी को एकी रास्ता है जनता के बीच में जाने का अजी अनुवर्ट सर भारती जनता पार्टी ने आप पर अब पर उबीशी समुधाय के अपमान का आरूप लगाया है इस पर आप क्या जबाब देना चाहेंगे बारती जनता पार्टी में पिछले भारत जोड़ो यात्रा में आप मेरी कोई भी स्पीश देख लीजे मैं वहां कह रहा हूँ सब समाज एक हैं सब को एक साथ चलना चाहिए भाईचारा होना चाहिए नफरत नहीं होनी चाहिए हिंसा नहीं होनी चाहिए तो मेरी पोजिशन बिल्कुल क्लियर है ये OBC का मामल नहीं है ये नरेंद्र मोदी जी और अदानी जी के रिष्टे का मामला है बीस हजार करोड रुपए जो अदानी जी को पगानी कहां से मिले उसके बारे में मैं सवाल पूछ रहा हूँ और उसका जवाब चाहिए बीजेपी धियान को भरकाने की कोशिश करती है कभी OBC की ब बात करेगी कभी डिस्क्वालिफिकेशन की बात करेगी मगर सवाल यही है बीस हजार करोड रुपए थ्री बिलियन डॉलर्स किसका था संजय मिश्रा और वो अदानी का पैसा नहीं हो सकता संजय मिश्रा आपने का आप डरते नहीं है लेकिन स्टेट के टार्गेट पे है और स्टेट आपके खिलाफ है पूरी स्टेट पूरी मसीनरी आपके खिलाफ है ऐसे में आपके सामने चैलेंजर बहुत बड़ा है तो रास्ता क्या है रन्नीती क्या है चाहिए State हो चाहिए कुछ भी हो मैं सचाई को देखता हूँ मुझे और किसी चीज में इंटरेस्ट नहीं है मैं सचाई बोलता हूँ राजनेती में ये फैशनल बात नहीं है मगर ये बात मेरी खूड में है मैं और कोई रास्ता निकाली नहीं सकता हूँ तो मेरा काम यह है यह मेरी तपस्या है जिवन की तपस्या है उसको मैं करता जाओंगा चाहे मुझे डिस्क्वालिफाई करें मारे पीटे जेल में डालें मुझे कोई फर्क नहीं करता मुझे अपनी तपास्या कननी है इस देश ने इस देश ने मुझे सब कुछ दिया है शांत हो जाएए इस देश ने मुझे सब कुछ दिया है प्यार दिया है इसलिए मैं यह करता हूं सुपरिया राابल सर BJP के जो लीडर्स आप पर अटाक करें उस पर आप क्या कहेंगे और इसके लावा वाइनार्ड वहाँ पर जब से खवर गई है वहाँ पर लोग बहुत डिस्विलीफ में हैं प्रोटेस्ट भी रप्ट हो रहा है आप अपनी कॉंस्टिटुएंसी के लोगों को क्या कहना चाहिए नही तो मैंने सोचा कि मैं वाइनार्ड के लोगों के लिए अपनी एक चित्थी लिखूँ उनके लिए कि मेरे दिल में उनके लिए क्या है तो वो तो मैं रिजॉल्व कर दूँगा उनका देखिए बीजेपी के नेताओं का काम यही है देखिए वो सब नरेंद्र मोधीची से डरते हैं कानन आप जानते हो नरेंद्र मोधीची ने कहा कि देखिए ध्यान अटाना है वो सब जानते हैं अधानीची और नरेंद्र मोधीची का रिष्टा सारे के सारे जानते हैं क्या रिष्टा है सब जानते हैं सबकुछ केंद्र सरकार प्रधानमंत्री के इशारे पर हो रहा है लेकिन बीजेपी कह रही है कि कानून ने अपना काम किया है तो ये दलील है कि कानून ने आपको सजा दी है और उसी की वज़े से आपका निलंबन भी हुआ है इस पर आप क्या करेंगे कि आपके प्रेशारे पर ये हुआ है आपके प्रूप्चिए ओमालिष में भी हुआ जिपनासजी आपके नो, लोग कि कि वीह जएपोर य कि अदी आपके Fast lebwe rich that is going to come and they don't want that speech to be in parliament that's the issue that is why first the distraction now the disqualification please don't be confused about this matter there is a there is a deep relationship between narendra modiji and mr adani there is there is a question 20 000 crore rupees have suddenly arrived in mr adani shell companies where has this money come from whose money is it it is some of these companies are defense companies why is the defense ministry not asking this question why is the defense ministry not asking the question but please explain to us who whose money is this that is being spent on our drone development that is being spent on our missile development that is being spent on our ordinance production why is the defense ministry not asking this question में उसके बाद बहुत सारे ऐसे विपक्षी दल जो अभी तक कॉंग्रेस से दूरी बना के चलते थे वो भी आपके समर्थन में आए तो आपको क्या लगता है अब वो समय आ गया है जब सारे विपक्ष को एक जुट हो जाना चाहिए मैं उन सब का सब विपक्षी दलों का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने इस बात में हमारी सपोर्ट की और हम सब मिल के काम करेंगे रंजीता रंजीता जिस बयान को लेकर आपको ये सजा सुनाई गई है क्या आपको लगता है आपको अफसोस है उस बयान को लेकर क्या कहेंगे उस बयान पर अब देखिए अब ये लीगल अब ये लीगल डिसकॉशन है उस पर मैं टिपनी नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि ये कॉर्ट में मामला है मगर मैं मैं जो भी जवाल उठाता हूं वो सोच समझ के उठाता हूं आजी निरज अब कुछी दिन पहले लक्षद्वीब के सांसद मुहमद फैजल की सदस्ता गई थी और बार में हाइकोट नहीं स्टे कर दिया था अभी उनकी मेंबर सिवरी इंस्टेट नहीं हुई है तो सुन लिजिए अभी उनकी सदस्ता रिंस्टेट नहीं है लेकिन चुनाव आग ने बाहल कर देंगे मुझे उन्मीड में कोई इंट्रस ने एं चाहे मुझे सदस्यता मिले ना मिले मैं अपन आ काम करूंगा अगर यह मुझे परमनली डिसक्वालिफाय कर दे दो भी मैं अपना काम करूंगा अगर मुझे रिइंस्टेट कर दें तो भी मैं अपना काम करूँगा मुझे कोई पढ़ नी पढ़ता मैं पार्लिमंट के हंदर हूँ या बाहर हूँ कहा हूँ मैंने आप से कहा मुझे अपनी तपस्या करनी है मैं उसको करके दिखाऊंगा आपके लिए अपने लिए एक मिन रमन एक मिन रमन इस नाप टो मी इट अप टो कॉंगरेस प्रेजिडेंट कौन जाएंगे राहुल जी राहुल जी राहुल जी मेरा स्वाँ आपके हाँ बैठे हैं दोनों मुख्यमंत्रियों का भी अडानी जी से रिस्ता है उनके साथ लेन देन का मामला उसका कहा दे धन्दे का मामला है धन्दे का मामला क्या बत कर रहे हैं ये धन्दा रोकेंगे ये लोग जिनके पास जो भी स्टेट का उनके साथ नाता है जो भी विजनेस चल रहा है वो विजनेस रोका जाएगा क्या देखिए सिंपल सी बात है आप डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिच मत कीजिए बीस हजार करोर रुपे अदानी जी की शल कंपनीज में कहां से आए आप इंक्वाईरी कीजिए अगर बात निकली कि हमारे चीफ मिनिस्टर का पैसा है तो इनको जेल में डाल दीजिए अगर बात निकली तो किसी और का पैसा है तो उसको जेल में डालिए आज सिदर्थ सर राहूल सर प्लीज मैडम एक मिनिट मैडम मैडम आप लोग तंतरों को समझे ये जो पैनिक रियाक्शन इन्होंने किया है नरेंदर मोदी जी ने इससे सबसे जादा फाइदा मिलेगा विपश्क शो ये इन्होंने हमें हत्यार पकड़ा दिया है ये आप बात समझे ये मोदी जी पैनिक में आ गए कि बात निकल जाएगी ये बीस अजार क्रोड रुपे किसके हैं डर गए गबर आ गए इन्होंने पूरा सीक्वन शुरू कर दिया ये विपक्ष को सबसे बड़ा इन्होंने हत्यार दिया है राउल जी क्योंकि जनता के माइंड में अब एक सवाल आ गया है कि जनता जानती है कि अदानी जी भरष्ट व्यक्ति है अब जनता के सवाल में जनता के माइंड में ये सवाल उठा है कि इस भ्रष्ट व्यक्ति को हिंदुस्तान का प्रधान मंत्री क्यों बचा रहा है यह मतलब अब सब कुछ BJP के लोग नरेंद्र मोधी जी सब कुछ इस व्यक्ति को बचाने के लिए क्यों कर रहे हैं दूसरा सवाल BJP के लोगों ने कहा कि अदानी पर आक्रमन देश पर आक्रमन है मतलब इनकी माइंड में देश अदानी है और अदानी देश है बात समझे राउल जी मेरा सवाल आप से यह है कि जब आप यह फैसला सामने आया आपको मैक्सिमम परिश्मेंट जो है इसमें दो सकती है वो आपके लिए मुकररर की गई इस बीच कई लोगों ने ये भी कहा आपके पार्टी के भी एकसांसद ने कहा कि कम से कम जज़ को यह देखना चाहिए था कि सामने जो शक्स है वो एक गांधी परिवार से आता है इस पर आप क्या कहेंगों आपको लगता है मैकसिमम पनिश्मेंट जो है आपके केस में मैकसिमम पनिश्मेंट आपके लिए मुकररर की गई कि आपको इसके पीछे क्या कहना आपके वो ही मैंने कहा अगर डिस्ट्रेक्शन करना है डिस्ट्रेक्शन करना है मैकसिमम पनिश्मेंट की तो जरूरत है मिनमम पनिश्मेंट बात थोड़ी बनेगी मैं तो सोचना था वह यह पांच साल होते साथ साल होते दस साल होते वो भी मिल जाता मुझे क्या वर्पड रहा है या रजली मै मै I have only one step and that step is to fight for the truth in this country and to defend the democratic nature of this country that is under please let me finish Rajdeep unless you want to answer it for me you do that also sometimes yeah so so my my job as I see it is to defend the democratic nature of this country and I will whatever I have to do whatever I have to do to defend the democratic nature of this country what does that mean that means defending the institutions of this country that means defending the voice of the poor people of this country that means telling the people of this country the truth about people like mr. Adani who are basically exploiting the relationship they have with the prime minister yeah Pallavi please one second let's go see these are legal matters it makes me no difference I told them it makes me no difference if I'm disqualified not qualified whatever it makes me no difference disqualify me disqualify me for life put me inside jail I will keep going I will not stop mr. Gandhi two things here one are you worried or apprehensive about the political relevance of say the opposition and do I look worried to you do I look worried to you I'm excited I'm happy that these people are giving me the best gift they could give me and second mr. Gandhi is that BJP's reaction since yesterday is that if you hadn't torn the ordinance then then perhaps you wouldn't be facing the law today your response to that though my response to that is that when somebody is guilty of something they want to distract everybody's attention right if you catch a thief the first thing he says is I didn't do it the second thing he says look there look there look there look right that's what the BJP is doing we have caught 20,000 crore rupees entering mr. Adani's companies nobody knows whose money that is that money cannot be mr. Adani's money he does not generate this type of money so that money has come from someone all this OBC disqualification an anti-national all this is to distract from the panic that the prime minister is feeling that his relationship with mr. Adani is going to be exposed let me tell you that relationship is going to be exposed nobody is going to stop that it is going to happen because the opposition is going to press this thing until we find the answer as soon as soon as Dr. Adani says, well, I want to invite you from the state of the country which we find of my personal life as soon as you have to address the issues of the management and you are in charge of what the so-called Meridian comes from the Prash conference to your people who are in charge of other policies it's the currents of the council that this issue happened to situation that Trump has really wanted to be asked that after human rights began because of the people are doing this to stay there. I had to say the country said the negative part that he can't tell it's not a problem and it was about in charge of the public health of the public health of the public health of the public health of the state and the public health of the public health energy that the fact is in charge of the public health of the public health issue, क्यापको ओडर दिया है क्या थिखो मुश्कुरा रहे हैं गूम गां मैं आपको अधरन देता हूं आप थोड़ा गूम गां के निकाल नुगल देखो ऐसे बोलो पहले राहुल जी तो प्लीस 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 if you want to work for the BJP then bring a BJP flag symbol here and put it on your chest then I'll answer you the same way I answer them don't pretend to be a pressman विक्रण रहुल जी हवा निकल गई रहुल जी बीजेपी के लोग बार-बार ये बात कहते हैं कि आपने जब विदेश में जाके भाशन दिया तो उन्होंने का माफी मांग लेते अभी कहा कि कोट में आपसे कहा गया माफी मांग लेते तो जब ये लोग कहते हैं रहुल गांदी माफी मांग लेते हैं तो रहुल गांदी क्या सोचते हैं रहुल गांदी सोचता है मेरा नाम सबरकर नहीं है मेरा नाम गांदी है गांदी किसे माफी नहीं मांगता और मैंने कहा पार्लिमन धाउस में कहा कि या मुझे बोलने दीजे ना एक बार तो बोलने दीजे दो बार चित्थी लिखी तीसरे बार मैं personally speaker से आगे कहता speaker sir please आप democracy के democracy के लोक्तंत्र कहा डिक्तर है मुझे बोलने दीजे मुझे कर आगे कहते हैं भाया मैं तो नहीं कर सकता हूँ आप नहीं कर सकते तो कौन कर सकता है शायद मुझे जा के मोदी जी से पूछना पड़े वो तो करने नहीं देंगे तो मेरा जो पॉइंट है इस देश में लोगतंतर खतम हो गया है इस देश के लोग जो इनके दिल में है हमारे दिल में है बोल नहीं सकते है इस देश के इंस् वो foundation है मैं नरेंदर मोदी जी पर सवाल नहीं पूछ रहा हूँ मैं अदानी जी पर सवाल पूछ रहा हूँ BJP अदानी जी को क्यों protect कर रही है आप नरेंदर मोदी जी को protect कीजिए मैं अदानी जी पर पूछ रहा हूँ आप अदानी जी को क्यों प्रोटेक्ट कर रहे हो? आप इसलिए अदानी जी को प्रोटेक्ट कर रहे हो क्योंकि आप ही अदानी हो.